अगर आप लोगों को लग रहा है कि Qualcomm Snapdragon का प्रोसेसर मोबाइल फोन तक लिमिटेड है ना, बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, क्योंकि Qualcomm ने देखा है तो पूरी एक कार बना दी है। हालांकि एक डेमोन्स्ट्रेशन है, लेकिन इंडिया में ज्यादातर मैन्युफैक्चर Qualcomm Snapdragon की कार यूज करते हैं। एग्जांपल दूं, मारुति की नई e Vitara, Mahindra B E six भी दिखाऊंगा, यहां तक कि टाटा की कर्व दिखाऊंगा, और तीन करोड़ की B M W i seven में भी है, और वोल्वो की एक ऐसी कार है जो पहले एंड्रॉइड Automotive ओ एस में है। लेकिन आप देख लो फीचर्स क्या क्या देखने को मिलते हैं। सबसे पहले तो यार सैमसंग का ओलेड बढ़िया सा डिस्प्ले देखने को मिलता है, यहाँ पे आपको नेविगेशन का सपोर्ट देखने को मिलता है, आप गाने वगैरह सुन सकते हो, यहाँ तक कि बैटरी का परसेंटेज, सारी चीज आप यहाँ पे चेक कर सकते हो। और not just कि आपको इंफोटेनमेंट के सिस्टम मिल रहा है कि ऑब्वियसली किसी को गाना वगैरह सुनना है तो, लेकिन यहाँ पे ADAS लेवल टू जैसी जो फीचर्स होते हैं उसका भी एक डेमो देखने मिलता है। फॉर एग्जाम्पल आपको नेविगेशन करना है, आप वो देख सकते हो, आपको प्रेशर्स वगैरह देखने हैं, ट्रैक्शन मोड्स को कंट्रोल करना है वो कर सकते हो, यहाँ तक कि चार्जिंग पॉइंट को देखना है। और एक बहुत ही कूल चीज बताऊं, आप लोगों को क्या लगता है कि सिर्फ गेम आप मोबाइल फोन, लैपटॉप, टैबलेट में खेल सकते हो? मैं आपको ना गेम है ना सीधा आपको आपकी कार में भी खिलवा सकता हूँ। ये एक फंक्शनलिटी होती है। और हाँ, जो सेल्फ ड्राइविंग जैसे ADAS जैसे फीचर्स है ना, उसका भी फंक्शनलिटी आपको देखने को मिलती है। और एक बात बता देना चाहूँ, Qualcomm ने यहाँ तक कि टेस्ला जैसी कंपनी के साथ भी पार्टनरशिप कर रखी है, और फोर्ड और दुनिया की हर बड़ी कंपनी और ए आई जैसी कैपेबिलिटीज को लेकर आ रही है। दोस्तों यहाँ पर है मेरे पास एक ऐसी कार जो कि है वोल्वो सी फोर्टी रिचार्ज, और इस कार की खास बात यह कि ये इंडिया में मिलने वाली one of the fastest electric car हो जाती है। इस गाड़ी के अंदर अठहत्तर किलोवाट आवर की बैटरी है, और जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पावर्ड है Snapdragon चिपसेट के साथ। और हाँ, Snapdragon के बारे में बात करें ना तो आपके मोबाइल फोन से उठ के ऑलरेडी कार में तो आ ही चुका है, लेकिन कार के जो सिस्टम रहता है आपका ADAS जैसा, सेल्फ ड्राइविंग जैसे फीचर्स, उनको तो सपोर्ट करती है जो Digital Chassis होती है इनकी। इसी के साथ ही यहाँ पर सपोर्ट मिलता है आपको इसके इंटरेक्टिव फीचर का जो हम गाड़ी के अंदर यूज कर सकते हैं। इसी के साथ ही एक्सेलरेशन के बारे में बात करें तो ये कार चार पॉइंट सात सेकंड में जीरो टू हंड्रेड की स्पीड ले सकती है। अठहत्तर किलोवाट आवर का लिथियम आयन बैटरी पैकेज जिसके अंदर आपको रेंज मिल सकती है छह सौ तिरासी किलोमीटर। इसी के साथ ही जो टॉप स्पीड है कार की वो आती है एक सौ अस्सी kilometre per hour. Even charging में अगर बात करें ना तो डीसी फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है जिसके अंदर zero to eighty percent charge ले सकती है सिर्फ सत्ताईस मिनट्स के अंदर ये कार। आप लोगों ने ना किसी भी इलेक्ट्रिक कार के अंदर इससे कूल चीज तो नहीं देखी होगी। और ये जो डिस्प्ले आपको देखने को मिलता है ना, B M W i seven का सबसे बेहतरीन पार्ट है। और ये जो B M W i seven आप देख रहे हैं ना, ये मेरी नहीं है, यहाँ पे बस मैं बैठा हूँ और हाँ पीछे मसाज चेयर भी है। बाय the way display में जाए ना तो आप यार बहुत सारी चीजें कर सकते हो। प्रॉपर उन्होंने फायर टीवी ओएस डाल दिया जो अमेजन फायर टीवी स्टिक में है। चलो यूट्यूब डालते हैं। और दोस्तों ये देखो, सीधे हम यहाँ पे अपने सारे वीडियोस को यहाँ पे लाइव अगर देखना चाहे तो सब देख सकते हैं। ये देखा जाए तो काफी ज्यादा कूल चीज हो जाती है कि किस तरीके से आप है ना एक इलेक्ट्रिक कार के अंदर कई सारे फीचर्स को डाल सकते हो। और ऑब्वियसली जो कार है ना रियर व्हील कंफर्ट के साथ है। सो, ये है बी एम डब्ल्यू के आई सेवन जिसके अंदर अभी हम थे, और इसकी खास बात है कि एक सौ एक किलोवाट आवर की बैटरी पैक के साथ आती है।
छह सौ किलोमीटर की रेंज है। और पीछे जो आपको डेमो दिया ना इन स्क्रीन एंटरटेनमेंट का एट के थर्टी वन इंच का डिस्प्ले का ना, ये इस कार की सबसे बड़ी स्पेशलिटी आपको देखने को मिलती है। इवन इसका मतलब ये नहीं कि ये सारी टेक्नोलॉजीज आपको प्रीमियम बी एम डब्ल्यू जैसे ब्रांड में देखने को मिले, ऐसा सब कुछ आपको देखने को मिल सकता है आपके होम ग्रोन ब्रांड्स के अंदर भी, जो कि होते हैं आपकी महिंद्रा और Tata. So let's check them out. आप लोगों को पता है कि टेस्ला आ गई है इंडिया में, लेकिन टेस्ला की जरूरत किसे है जब आपको अपना होम ग्रोन ब्रांड ही एक EV यहाँ पर निकाल कर दे रहा है, जो कि है टाटा की कर्व इलेक्ट्रिक। अब देखा तो टाटा के उस प्लेटफॉर्म पे बेस्ड है जहां पे ये लोग क्या करते हैं कि एक इलेक्ट्रिक कार बनाते हैं, लेकिन उसका पेट्रोल वर्जन भी आता है। और टाटा कर्व ये स्पेशलिटी इलेक्ट्रिक और पेट्रोल में मिलती है। लेकिन देखा है तो खास बात ये कि इस कार के अंदर भी आपको Qualcomm का Snapdragon चिपसेट देखने को मिल रहा है, ताकि आप इसके अंदर ऑन ग्राउंड एंटरटेनमेंट वगैरह कर सकते हैं। और एक बात बताऊं यार, ये टाटा कर्व इलेक्ट्रिक यार अंदर से देखने में बहुत सही लगती है, हालांकि बी एम डब्ल्यू जैसा बड़ा मजा तो नहीं दे सकती, लेकिन फिर भी एक इंडियन हाउस होल्ड के लिए काफी सही कार है। Couple of good thing, obviously यार कोई गियर्स नहीं होते तो गियर नॉब की जगह आपको शिफ्टिंग इंडिकेटर है, राइट न्यूट्रल ड्राइव है, तीन मोड देखने को मिलते हैं, city mode, eco mode, sports mode, auto hold जैसा फीचर, पार्किंग ब्रेक, ये सारी चीजें देखने को मिलती हैं। इसी के साथ ही कुछ स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करें तो पैंतालीस किलोवाट आवर का एक एल एफ पी मॉडल आता है, जिसके अंदर आपको तीन सौ पचास किलोमीटर की मैक्सिमम रेंज है, और एक पचपन किलोवाट आवर का मॉडल आता है, इसमें आपको चार सौ टू चार सौ पच्चीस किलोमीटर की रेंज आपको देखने को मिलती है। इसके साथ ही परफॉर्मेंस के बारे में बात करें तो जीरो टू हंड्रेड एक कार जा सकती है सिर्फ आठ पॉइंट छह सेकंड के अंदर, जो कि इलेक्ट्रिक कार के लिए और जिस प्राइस सेगमेंट में आ रही है उसके लिए काफी सही है। और इवन कार्स के अंदर आपको काफी प्रीमियम फीचर देखने को मिलते हैं। इवन अगर आप लोग सोच रहे हो तो उसमें आपको डी सी फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट है, जीरो टू एटी परसेंट जो चार्ज करता है वो फोर्टी मिनट्स के अंदर कर सकता है, और सिर्फ पंद्रह मिनट चार्ज करके आप डेढ़ सौ किलोमीटर की रेंज निकाल सकते हैं। ये जो काम होता है ना टाटा मोटर्स ने यहाँ पे काफी सही किया है। इसके साथ ही यार अठारह इंच के अलॉय व्हील्स है, पाँच सौ लीटर का बूट स्पेस है, यहाँ पे आपको एक सौ नब्बे एम एम की जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो देखने को मिलती है। सामने की तरफ बारह पॉइंट तीन इंच का डिस्प्ले है, और यहाँ पे आपको ADAS लेवल टू के अंदर फीचर देखने को मिलते हैं विद तीन सौ साठ डिग्री कैमरास के साथ। ओवरऑल बात करें तो काफी सही कार है, अंडर ट्वेंटी लाख में काफी सही चीज आपको देखने को मिल रही है। तो यार ये है यार महिंद्रा की कार पी ई सिक्स। और यार देखा जाए तो यार इंडिया में अगर आप किसी इलेक्ट्रिक कार को लेने जा रहे हो ना, तो सच बताऊं टेस्ला का जो साइबर ट्रक का फील है यार वो यहाँ मिल जाता है। सबसे पहले तो यार आपको अडेप्टिव क्रूज कंट्रोल मिल जाएगा, पार्किंग असिस्ट मिल जाएगा, और अगर मान लीजिए अगर आपके घर में जगह कम है तो गाड़ी ऑटोमेटिकली आगे पीछे थोड़ा सा अपने आप कर सकती है, और इस टाइप के कूल फीचर मिलते हैं। और इवन यार डिस्प्ले में भी यार ढेर सारी ऐप्स और फीचर्स हैं। और हाँ, ये जो पूरा डिस्प्ले चल रहा है ना ये भी Qualcomm पावर्ड है, और इवन आप देख सकते हैं कि गाड़ी के अंदर खुद पूरे फाइव जी के सिग्नल्स आपको देखने को मिल रहे हैं। ऑब्वियसली जो की है इसकी वो काफी ज्यादा आपको सही देखने को मिलती है, डिजाइन काफी ज्यादा प्रीमियम है। देख सकते हैं यार कि जो इंटीरियर देखने को मिलता है काफी ज्यादा प्रीमियम देखने को मिलता है। हालांकि कीमत भी इस कार की काफी ज्यादा प्रीमियम है, वो जो कि है थर्टी लैक्स, लेकिन एक फिर भी बात है कि तब भी यार टेस्ला से यार फिफ्टी परसेंट कम कीमत पे ही मिलती है। महिंद्रा जैसी कंपनी अगर आपको सस्ते दाम में टेस्ला साइबर ट्रक का फील दे दे तो टेस्ला लेने की क्या जरूरत है यार। इसकी खास बात ये कि ये आपके पूरी टोटली इलेक्ट्रिक प्लेटफॉर्म पे बेस्ड है। Up to sixty kilowatt hour की बैटरी आपको देखने को मिलती है। इसके अंदर आपको छह सौ किलोमीटर की रेंज देखने को मिलती है, एल एफ पी बैटरी है, हाई स्पीड देखने को मिलती है, परफॉर्मेंस भी अच्छी है, ADAS जैसे फीचर देखने को मिलते हैं और एंटरटेनमेंट के अंदर कई सारी ऐप का फीचर देखने को मिलता है और एक लग्जरी और एक प्रीमियम एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। ऑल पावर्ड जो आपको Qualcomm Snapdragon चिपसेट के साथ देखने को मिल रहा है, तो काफी इंटरेस्टिंग चीज हो जाती है। अगर आप लोगों को लग रहा था कि Qualcomm है ना Snapdragon का प्रोसेसर सिर्फ आपके फोर व्हीलर के लिए बना रही है ना, तो आप शायद गलत हो, क्योंकि अब है ना Snapdragon अपनी जो Digital Chassis होती है ना, ये आपके टू व्हीलर्स पे भी है। And one of the product देखा तो बजाज का चेतक है। एंड ऑब्वियसली अगर आप लोग फॉलो कर रहे हो मेरे को, तो मैंने कई बार बताया कि जो सेल्स वॉल्यूम है आज के समय सबसे ज्यादा जो बिकता है ना वो बजाज का चेतक है। One of the crazy reason है पूरा मेटल बिल्ड है। अनदर चीज आपको बताता हूँ, इसके अंदर आपको वन थर्टी किलोमीटर की टॉप रेंज मिल सकती है, तिहत्तर किलोमीटर की स्पीड है और यहाँ पे जो आपको बूट स्पेस मिलता है ना वो मिलता है पैंतीस लीटर का, जहां पे आपको एक एल ई डी लाइट भी देखने को मिलती है और ओवरऑल एक काफी अच्छा एक्सपीरियंस है। इसके साथ ही कनेक्टेड फीचर में यह हमेशा क्लाउड से कनेक्टेड रहेगा। यहाँ पे आपको वायरलेस कनेक्टिविटी के फीचर्स रहेंगे, नेविगेशन वाले जो फीचर्स और जो ओवर the air updates होती है ना वो यहाँ पे इसके चिपसेट के अंदर जो है ना वो यहाँ पे Qualcomm Snapdragon यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा है। तो देख के काफी अच्छा लगा कि Snapdragon के कलर से एक मेड इन इंडिया स्कूटर आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। हीरो मोटो कार को नाम सुना है, लेकिन उन्होंने अपना ब्रांड लॉन्च किया विडा। विडा की बताऊं खास बात क्या है कि ये लोग इंडिया के अंदर रिमूवेबल बैटरी का स्कूटर लेकर आते हैं, यानी कि इस स्कूटर की जो प्राइसिंग है उसको भी वन लाख के अंडर रखा गया है, प्लस अफोर्डेबल कैटेगरी में आपको एक रिमूवेबल बैटरी पैक देखने को मिलता है। और ऑब्वियसली खास बात बताता हूँ कि यहाँ पे आप इसकी अप टू पचपन किलोमीटर की रेंज ले सकते हैं। कनेक्टिविटी के अंदर फोर जी कनेक्टिविटी है, बेसिक सारे फीचर्स आपको देखने को मिलते हैं, मोड्स है, पार्किंग असिस्टेंस है, रिमूवेबल बैटरी को आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इसके अंदर आपको बैटरी पैक देखने को मिलता है, साथ ही साथ चार्जर भी देखने को मिलता है। और एक सबसे अच्छी बात यहाँ पर ये लगती है मेरे को कि ये लोग है ना एथर के चार्जिंग पॉइंट को यूज करते हैं, जहाँ पे अगर आप एथर के ग्रिड पे अगर आप इसे चार्ज करेंगे तो भी आप इसे चार्ज कर पाएंगे और यहाँ पर भी चार्ज कर पाएंगे। अब देखने वाली बात रहेगी यहाँ पर ये कि यहाँ पे जो प्रोडक्ट है ये अब एक लाख रुपए के अंदर आए तो क्या हीरो विडा अपने आप को टॉप फाइव पोजीशन पर ला पाती है कि नहीं ला पाती। आप लोगों ने इंडिया की पहली सुपर इलेक्ट्रिक बाइक के बारे में सुना है? यार ये made in India electric bike है जिसका इंटरनल आप देख रहे हैं जो कि है ultra violet F seventy seven Mac two. ये जो बैटरी पैक है ना एरोस्पेस इंजीनियरिंग को ध्यान में रख के बनाया गया, ten point three kilowatt hour की बैटरी पैक देखने को मिलती है। जीरो टू सिक्सटी अचीव करता है टू पॉइंट एट सेकंड्स के अंदर, यहां तक कि one fifty five K M P H की स्पीड आपको देखने को मिलती है। इसी के साथ ही यहां पर देखा है तो अगर मैं बात करूं अल्ट्रा वायलेट एफ सेवेंटी सेवन की ना, तो एक Qualcomm Snapdragon की चिपसेट के साथ। और एक फन फैक्ट की बात बताना चाहूंगा, Qualcomm is also the investor in this brand. और इसकी फ्यूचर प्रोडक्ट के बारे में बात करें, अल्ट्रा वायलेट टेसरेक्ट आने वाली है, इसके साथ ही इसके अंदर आपको शॉकवेव जैसी बाइक मिलेगी। लेकिन ओवरऑल काफी एक अच्छा प्रीमियम एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। और एक काफी इंटरेस्टिंग चीज मैं आप लोगों को बताऊं यहाँ पर क्या है, आर एन डी और जो इंजीनियरिंग होती है ना, पूरी जो टीम थी उन्होंने काफी अच्छा यहाँ पर काम किया है। Actually I am exactly very much rooted for this Ultraviolette brand. Let's see इनके फ्यूचर के प्रोडक्ट्स कैसे रहते हैं, बट इंटरेस्टिंग टू सी कि एक काफी प्रीमियम इलेक्ट्रिक बाइक आपको यहाँ देखने को मिल रही है। और अगर कहते हैं ना फास्टेस्ट इंडियन, तो उसको अल्ट्रा वायलेट को ही कहा जाता है यहाँ पर। तो दोस्तों यार Qualcomm के यार एक इंटरेस्टिंग बात मैंने देखी Snapdragon में कि चीज ये लोग काफी सही बना रहे, चिप लेवल पे काम किया और एक ऐसी चीज पे काम किया ना कि आपको ना सेफ्टी भी प्रोवाइड करता है, आपको नेक्स्ट जनरेशन का एक्सपीरियंस भी देता है और आपको वो चीज यहाँ पर निकाल कर देता है जो यहाँ पे आपको नेक्स्ट लेवल की एक चीज देखने को मिलती है। ये एक चीज है जो यहाँ पे Snapdragon को काफी एक्साइटिंग बनाती है। और Automotive इंडस्ट्री के अंदर जब ये लोग आते हैं ना, तो लग रहा है कि जैसे स्मार्टफोन में रिवोल्यूशन लाए तो लेकर आएंगे। और मैं आपको एक फ्यूचर की प्रेडिक्शन दे रहा हूँ, आने वाले दो तीन साल में एक ऐसा फेज आने वाला है ना कि लोग जब कार खरीदने जाएंगे ना, यहाँ पर वो ये Snapdragon का लोगो होता है ना, वो जरूर यहाँ पर चेकआउट करेंगे, क्योंकि यार फीचर्स चीजें जो एक्सपीरियंस होता है वो कमाल का है, और जो फ्यूचरिस्टिक ड्राइविंग का एक्सपीरियंस होता है ना, वो Qualcomm और Snapdragon मिलकर यहाँ पर ला रहे हैं। और सिर्फ Snapdragon तो एक पार्टनर है, लेकिन जितनी भी कंपनी है सब मिलकर ला रही है, तो काफी इंटरेस्टिंग चीज बनाता है इधर।